Hi friends, welcome to my channel. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। तो फ्रेंड्स, आज हम एक नई मेडिसिन का रिव्यू देखेंगे। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी इसके Uses, डोसेज, बेनिफिट्स, आप इसको कैसे यूज़ कर सकते हैं, किन बीमारियों पर डॉक्टर्स आपके लिए ये यूज़ करते हैं और इसे लेते वक्त आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है। सो फ्रेंड्स, इसकी कंपनी से लेके इसकी प्राइसिंग तक आज हम इसका पूरा रिव्यू देखेंगे। ये जो कैप्सूल्स है ये Alkof Cofgels कैप्सूल्स है। ये आपको लिक्विड में भी अल्कफ आ जाता है, आपने बहुत बार देखा होगा, प्लेन में भी आता है, डीएस में भी आता है। तो अल्कफ का ही ये एक कैप्सूल्स में कॉम्बिनेशन है, जिसको भी लिक्विड में दवाई अच्छी नहीं लगती है तो वो इनको कैप्सूल्स में भी ले सकते हैं। आराम वही देगा, कंटेंट भी सेम ही है। तो फ्रेंड्स, इसका इस्तेमाल डॉक्टर्स आपके लिए ड्राई कफ के जो भी खांसी होती है इसके लिए यूज़ करते हैं, ड्राई खांसी जो भी होती है। और अल्कफ में और भी आता है जो बलगम वाली खांसी के लिए आता है सिरप में। और ये जो कैप्सूल्स है ये आपको सूखी खांसी के लिए आता है। ऐसी वाली खांसी होती है जिसमें बलगम बिल्कुल भी नहीं होते, लेकिन गले में जो है हमारे खराश होती है और खुजली सी होती है, चुभन लगती है गले में और बार बार पानी पीने का मन करता है, गला बार बार सूखा हो जाता है खांस खांस के, और जलन भी बहुत ज़्यादा महसूस होती है। तो ऐसी वाली खांसी को कम करने के लिए इस कैप्सूल का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ज़्यादा यूज़फुल कैप्सूल्स है, इसके साइड इफ़ेक्ट ना के बराबर देखे जाते हैं। लेकिन अगर आपको इस तरह मतलब किसी भी तरह के पेट के कोई प्रॉब्लम्स लगे तो आप इसको खाने के साथ ले सकते हैं। खाना आपका हो जाएगा तब भी आप इसको ले सकते हैं, लेकिन भूखे पेट लेना थोड़ा सा आपको रिस्की हो सकता है। सो फ्रेंड्स, आपको फ्लू जैसे लक्षण अगर नज़र आते हैं, जैसे आपको बुखार हो रहा है, सर्दी हो रही है और फिर उसमें अगर वो खांसी आती है तो फिर कभी कभी वो सूखी वाली खांसी भी हो सकती है। तो फ्रेंड्स, ये जो कैप्सूल्स है आपको बहुत ज़्यादा आराम देती है, आपके एलर्जिक लक्षण को भी कम करती है, जैसे आपका नाक बहना और सर्दी जुकाम जैसे जो भी एलर्जिक आपको सिम्टम्स नज़र आते हैं उनको भी ये कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करती है। सो फ्रेंड्स, इसे आप घर में यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई भी प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत भी नहीं पड़ने वाली है, लेकिन इसका लंबा यूज़ करना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा हार्मफुल हो सकता है। सो फ्रेंड्स, जब भी आपको खांसी जैसे लक्षण लगे, सूखी खांसी आपको हो रही है, तब आप इसको ले सकते हैं। आप इसको कंटिन्यूअसली दो हफ्ते तक ले सकते हैं। और अगर दो हफ्ते के यूज़ के बाद भी अगर आपको आपकी खांसी में कोई भी फ़र्क नहीं तो नज़र नहीं आ रहा है तो भी आप डॉक्टर को दिखा सकते हैं, क्योंकि तब हो सकता है कि आपको थोड़े से रिस्की वाले प्रॉब्लम्स हो सकते हैं। तो दो हफ्ते तक अगर आपकी खांसी इसके लेने के बाद भी कवर नहीं हो रही है, कम नहीं हो रही है, तो आप डॉक्टर को ज़रूर दिखा लीजिए। अवधि के हिसाब से चलने वाली दवाई है। मैंने जैसे आपको बताया कि जब भी आपको ज़रूरत पड़े तभी आप इसको ले सकते हैं, उसके बाद आप इसे बंद कर दीजिए। कंटिन्यूसली लेना आपके लिए बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। अगर डॉक्टर भी आपको ये प्रिस्क्राइब कर रहे हैं तो भी वो कुछ टाइमिंग के लिए ही आपको प्रिस्क्राइब करते हैं। सो फ्रेंड्स, अल्कोहलिक जो भी लोग हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा असुरक्षित है, क्योंकि इससे अल्कोहलिक लोगों को ज़्यादा नींद आ सकती है, क्योंकि इसे लेने से आपको नींद आने की समस्या रह सकती है। तो अल्कोहलिक लोगों को ये समस्या ज़्यादा हो सकती है, बेहोशी हो सकती है। तो ऐसे अल्कोहलिक जो भी लोग अल्कोहल का सेवन कर रहे हैं उन लोगों ने कुछ देर के लिए अल्कोहल बंद कर दीजिए जब तक भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम्स चालू है, या फिर आप थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान रख सकते हैं। किडनी लीवर के जो भी पेशेंट है वो इसे सावधानी से लें, क्योंकि किडनी लीवर की प्रॉब्लम्स है थोड़ी मेजर हो जाती है, तो ऐसे में थोड़ी सी आप सावधानी बरत सकते हैं। सो फ्रेंड्स, आज मैं आपको एक टिप्स बता रही हूँ, ये मैं अपनी तरफ से बता रही हूँ, इसमें ऐसा कोई भी आ, बात नहीं है कि आपको मैं मेडिकली कुछ बता रही हूँ। ये मैं आपको घर का कुछ नहीं, एक नुस्खा बता रही हूँ। अगर किसी भी वजह से आपको सूखी खांसी हो रही है तो आप अदरक का पाउडर जो होता है उसको ले सकते हैं, आपको इजीली मार्केट में कहीं भी मिल जाएगा। अदरक का पाउडर आपको लेना है, उसमें थोड़ा सा हनी मिलाकर अगर आप उसकी थोड़ी सी गोलियां बना लेंगे, गोल गोल आपको गोलियां बनानी है, थोड़ा सा हनी लेना है और उसकी गोल गोल गोलियां बनानी है। और वो गोलियां अगर आप दिन में पाँच बार भी खाएंगे, दस बार भी खाएंगे, साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है, लेकिन गले में बहुत ज़्यादा आराम मिलता है। किसी भी और कैप्सूल्स की भी आपको ज़रूरत नहीं पड़ने वाली अगर आप ऐसा कुछ करेंगे तो। सो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। और फ्रेंड्स, मैं कंपनी भी आपको बता दूं, अल्केम कंपनी की ये दवाई आ रही है, ये देखिए आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें आपको मिल जाएंगी टेन टेन कप्स जेल्स और बिल्कुल जिलेटिन कैप्सूल्स है, मतलब बिल्कुल रबर वाली जैसी होती है ऐसी, तो आपको निगलने में भी इसको आसानी हो जाएगी, थोड़े से पानी से भी अंदर चली जाती है। आ, हमारी रेगुलर कैप्सूल्स की तरह नहीं होती है, जिलेटिन होती है, पानी जैसी भरी हुई होती है, तो ऐसी आपको कैप्सूल्स आ जाएगी। टेन कैप्सूल्स आपको आ रही है और इसमें टेन कैप्सूल्स की जो एमआरपी है वो है फोर्टी नाइन रुपीज़। तो फ्रेंड्स, फोर्टी नाइन रुपीज़ में आपको टेन कैप्सूल्स आ रही है और अभी भी एक्सपायरी में चल रही है, आप देख सकते हैं यहाँ पर दो हज़ार तेईस की एक्सपायरी है। तो आज आपको ये इतने की ही मिलेगी, शायद जब तक दो हज़ार तेईस चालू है तब तक भी इतने की ही मिलेगी। हो सकता है बाद में कभी आप लेने जाओ तो आपको माइनर सा फ़र्क दिखाई दे सकता है, कोई और कंपनी की लेने जाओ तो भी आपको जो है वो रेट में थोड़ा सा कम ज़्यादा फ़र्क नज़र आ सकता है। सो फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और इसी टाइप्स की और भी मेडिसिन की रिव्यू देखने के लिए हमेशा मेरे चैनल पर आते रहिएगा। So thank you friends, video को पूरा देखने के लिए थैंक यू सो मच.